नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं NewsClick. आज जेएनयू के छात्र जो है वो सड़कों पर उतरे, फीस वृद्धि की जो मांग थी उसको वापस लेके। उनके साथ जो है पुलिस ने बर्बरता की, उन पर लाठीचार्ज हुआ। उसके बाद में जो छात्र नेता हैं उन्हें डिटेन भी किया गया। अभी जो देर शाम की जो खबर है वो ये है कि जो यूनियन मेंबर्स हैं उनसे जो है MHRD के अधिकारी हैं उन्होंने मिले हैं, उन्होंने जो है आश्वासन दिया है। अब इस पूरे मुद्दे पे बात करने के लिए हमारे साथ खुद हैं JNUSU Jawaharlal Nehru university students union की अध्यक्ष आइशी घोष। आइशी से हम बात करेंगे तमाम मुद्दों पे। आइशी, आज आप जो है <clears throat> पहले तो जो है पूरा दिन जद्दोजहद भरा रहा, फिर फाइनली में जो है पहले आप लोगों को डिटेन किया गया, फिर आप लोग जो फाइनली MHRD पहुँचे। आ, क्या कहा MHRD के ऑफिशियल्स ने आप लोगों को?
आ, हम लोग जब करीबन सात साढ़े सात बजे फिर निकले, रवाना हुए, शास्त्री भवन हमें लेके गए गए और वहाँ पे जीसी होसूर जो जॉइंट सेक्रेटरी है डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन, उनसे मिलवाया गया, जहाँ पे काफ़ी लंबी चौड़ी बातचीत हुई उनसे पूरा डिटेल्स में कि आज छात्रों जो जेएनयू के हैं वो लोग क्यों फोर्स हुए हैं, एक तरीके से मजबूर हुए हैं कि वो दिल्ली के शहर में मतलब रोड्स पे उतर के आने के लिए अपने मांगों के लिए, डिस्पाइट 22 दिन से हम लोग लगातार कैंपस के अंदर प्रोटेस्ट करते हुए। तो उनको हमने बताया कि किस तरीके से जो जेएनयू के वाइस चांसलर है वो कुछ भी बात नहीं सुन रहे, यूनियन को बुलाते नहीं है, किसी भी मीटिंग में इलीगली चीज़ें पास कर रहे हैं। और जब मैक्सिमम स्टेक होल्डर यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट्स है और उनके लिए अगर कोई डिसीजन लिया जा रहा है और जब स्टूडेंट्स यूनियन को नहीं बुलाया जा रहा है या स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव्स को मद्देनज़र रखते ना हुए डिसीजंस लिया जा रहा है, तो there is bound to a conflict happening. तो जो वहाँ पे जॉइंट सेक्रेटरी थे उन्होंने भी इसमें एकदम अश्योरेंस दिया कि हाँ, ऐसा चीज़ होता ही नहीं अगर अंदर यूनिवर्सिटी के अंदर इसको सुलझाया जा सकता। हमने बोला भी कि वाइस चांसलर की इस क्राइसिस, मैनेजमेंट क्राइसिस हैंडल नहीं कर पाने की वजह से काफ़ी हद तक जो एनवायरनमेंट है, एकेडमिक एनवायरनमेंट है कैंपस का, वो बिगड़ रहा है। And this is not happening students के वजह से। ये अगर हो रहा है तो ये वाइस चांसलर जो नहीं ठीक से वो कर पा रहा है उसके वजह से। लेकिन MHRD के तरफ से जो रिप्रेजेंटेटिव हमने मिले, जो जॉइंट सेक्रेटरी थे, उन्हें आश्वासन दिया कि कल सुबह तक हमारे पास एक मेल आएगा अंडर सेक्रेटरी की तरफ से, एंड uh, परसों कमेटी के सामने हमें अपना डिपोजिशन देना पड़ेगा कि क्या क्या दिक्कतें हो रही है, किस वजह से हम लोग फ़ी हाइक के लिए लड़ रहे हैं या बाकी जो इश्यूज चल रहे हैं वो क्या क्या है। इसके साथ साथ हमने ये भी इशू रखा कि इस मूवमेंट के दौरान तमाम नोटिस यूनिवर्सिटी द्वारा हमें भेजा जा रहा है, ये बोलते हुए हम लोग प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं, और प्रॉक्टोरियल इंक्वायरीज जिसका लास्ट में ये होगा कि फ़ी या फ़ाइन भरना पड़ेगा स्टूडेंट्स को, तो वो MHRD की तरफ से भी एक डायरेक्शन है। तो तब जो हुसूर जी थे उन्होंने बोला कमेटी के सामने ये हमें क्लियरली रखना पड़ेगा कि स्टूडेंट्स को ये बोला जा रहा है कि वो इंक्वायरी में पेश है और अगर स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव्स का ये डिमांड है कि उसको विथड्रॉ किया जाए, कमेटी के पास इसको रखा जाए। ज़्यादा कुछ एश्योरेंस नहीं आया है MHRD की तरफ से, बट अभी तक जो बात हुई है खुल के कि वो लोग भी काफ़ी परेशान हैं, जो समझ में आ रहा है जितना हमसे बात हुई है, खुद वो लोग MHRD के जॉइंट सेक्रेटरी बोल रहे हैं कि ये सारा मामला बाहर आना ही नहीं चाहिए था, ये एडमिनिस्ट्रेशन ने फ़ी हाइक किया है तो एडमिनिस्ट्रेशन को सॉल्व करना चाहिए था, लेकिन ये नहीं हो पा रहा है। कहीं ना कहीं वाइस चांसलर सुन भी नहीं रहे हैं, जितना इनफॉर्मली उन्हें पता चल रहा है। And many through many sources they are saying that even they are not, the administration, JNU administration is not happy कि एक कमेटी फॉर्म करवाया गया है गवर्नमेंट द्वारा जेएनयू के लिए, जेएनयू के फ़ी हाइक को देखते हुए। और साथ साथ इवन आज रजिस्टर को बोला गया था कमेटी के सामने अपना डिपोजिशन देने के लिए। सोर्सेज से ये भी पता चला है कि रजिस्टर गए नहीं है, साइटिंग सर्टन रीजंस। तो बार बार ये देखा जा रहा है कि जो जेएनयू एडमिनिस्ट्रेशन है किस तरीके से लापरवाही डिसीजन मेकिंग में कर रहे हैं और वो खुद नहीं चाहते कि चीज़ें रिजॉल्व हो। जो बार बार एक चीज़ मुद्दा मीडिया में बोला जा रहा है कि वो लोग नेगोशिएशन करना चाहते हैं, स्टूडेंट्स और बाकी स्टेक होल्डर्स नहीं करना चाहते, ये सरासर झूठ है। अभी MHRD भी समझ रहा है और गवर्नमेंट के तरफ से भी एक अंडरस्टैंडिंग है कि एकदम जो जेएनयू एडमिनिस्ट्रेशन है वो एकदम सुन नहीं रहा है किसी का।
राइट। अशी एक जब हम दिन में कवर कर रहे थे पूरा प्रोटेस्ट तो हमने देखा कि आपको जो है डिटेन किया गया, उसके बाद में जो है आपको कहीं ले जाया गया था। तो अगर हम समझना चाहें आपसे कि पूरी डिटेंशन के दौरान स्टूडेंट्स के साथ और पर्टिकुलरली आपके साथ क्या हुआ, पूरे दिन के अगर घटनाक्रम को आप बता पाएँ तो।
देखिए, पहला जो बैरिकेड टूटा वो नॉर्थ गेट पे था, दूसरा बेरसराई में, बेरसराई आने के काफ़ी पास सीआईसी जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन ऑफिस है उससे पहले। तो वहाँ जब गए तो मैं बैरिकेड को लांग के बार बार बोल रही थी कि मैं जेएनयू स्टूडेंट्स यूनियन के अध्यक्ष हूँ, मुझे सामने जाने दीजिए, एटलीस्ट जो स्टूडेंट्स डिटेन हो रहे हैं और जो स्टूडेंट्स तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं उनको हम लोग रोक पाए और स्टूडेंट शांतिपूर्वक तरीके से एक मार्च कर पाए। यहाँ पे क्लैश करवाने की ज़रूरत नहीं है पुलिस द्वारा और सीआरपीएफ जिसको लाया गया था, बिकॉज सीआरपीएफ जाके वहाँ जाके प्रोवोक कर रहे थे, इंस्टिगेट कर रहे थे, स्टूडेंट्स आराम से पास कर जाते उस रास्ते से, लेकिन वहाँ पे मुझे आने नहीं दिया गया। उसके बाद मुझे धकेला गया, चार मेल पुलिस मुझे उठा के, जब मैं एक स्टूडेंट हिमाद्री, वो एसआईएस की काउंसलर है, उसको मैं बचाने गई, मुझे भी उठा के बस में चार पुलिस, मेल पुलिस जो थे उठा के पूरा खींच ले गए। उससे पहले तो मेरा कुर्ता फाड़ने की पूरा कोशिश किया गया। एंड it is, अगर पिछले लॉन्ग मार्च की याद हो तो एक लड़की का पूरा कपड़े फाड़े गए थे, तो लिटरली वो मेरे साथ हो रहा था। वहाँ पे अगर एसीपी नहीं आता तो वहाँ के जो पुलिस थे और सीआरपीएफ थे वो मेरे कपड़े वहीं पे फाड़ देते। ये सिचुएशन था वहाँ पे। अगर मेरे बोलने के बावजूद, एसीपी इंटरवेन करने के बावजूद मेरे साथ वहाँ पे पिटाई हो रहा, मेरा लोअर एब्डोमेन में मारा गया, तो मैं समझ सकती हूँ कि बाकी स्टूडेंट्स के साथ क्या हुआ होगा।
हम विजुअल्स देख रहे थे, कई स्टूडेंट्स के साथ जो है ब्रुटैलिटी हुई है, कईयों के सर फटे हैं, एक जर्नलिस्ट को भी मारा गया है।
इवन जर्नलिस्ट के साथ हुए हैं।
और अभी जो हम लेटेस्ट जो खबर पा रहे हैं कि एक जो बच्चा है वो अभी भी एम्स ट्रॉमा सेंटर में जो है भर्ती है। आ, मतलब इस ब्रुटैलिटी पे अगर आप
हाँ, मतलब जिस तरीके से पुलिस ने ब्रुटैलिटी दिखाई है ये बहुत ही कंडेमेबल है, लेकिन साथ साथ समझने की ज़रूरत है कि पुलिस का भी कोई नहीं सुन रहा है। एसीपी आके एक डायरेक्शन दे रहा है कि JNUSU के अध्यक्ष है, उसे कंट्रोल करना है, सामने जाने दीजिए, तब बाकी महिला पुलिस मुझको लेके मेरा कुर्ता पूरा खींच रहे हैं और मुझे मार रहे हैं उनके सामने, लेकिन वहाँ पे कोई रोल ही नहीं है पुलिस का जो वहाँ पे रोके। तो बाकी स्टूडेंट्स के साथ भी एग्जैक्टली हुआ है। उसके साथ मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ बोलना चाहूँगी कि जब हम लोग आके जोरबाग में एड्रेस किए, जब सतीश और मुझे लाया गया वापस, एड्रेस करने के बाद हमें बोला गया आप लोग पीछे आइए, डेलीगेशन जाना है। हमें पूरा चार लोगों को एकदम चार तरीके से डिवाइड कर दिया गया और हमें समझ नहीं आया कहाँ लाइट गया, कुछ हुआ। मेरा मुंह बंद करके एक कोने में कर दिया, साकेत को, सतीश को, दानिश को, और हमें चारों को अलग कर दिया गया। जब तक हमें कुछ समझ में आया तब तक हमें समझ में आया कि लाइट ऑफ करके वहाँ पे लाठीचार्ज फिर से हो चुकी है। तो ये कंडीशन है कि स्टूडेंट्स की आवाज़ को दबाने के लिए पुलिस का पूरा यूज़ किया जा रहा है इस टाइम पे। स्टेट पूरा पुलिस मशीनरी को यूज़ कर रहा है कि स्टूडेंट की आवाज़ों को कैसे दबाया जाए। और आज जिस तरीके से स्टूडेंट्स के साथ ब्रूटलिटी हुआ है वो मुझे नहीं लगता रिसेंट पास्ट में किसी भी तरीके से हुआ है। एकदम एक जो हमारे काउंसलर है शशि भूषण, जो विजुअली चैलेंज है, उनके ऊपर चेस्ट में बूट्स लेके पुलिस ने मारा है। इससे ज़्यादा क्या वर्ड से मैं कंडेम करूँ इसको कि ये हालत होगी कि स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट, पीसफुल प्रोटेस्ट, जहाँ पे 22 दिन से एक फ़ी हाइक का प्रोटेस्ट लगातार पीसफुली कैंपस के अंदर चल रहा है, उसके लिए स्टूडेंट्स मांग करते हैं, वहाँ पे इस तरीके से पुलिस को यूज़ किया जाता है ब्रूटलिटी करने के लिए।
ऐसी एक और चीज़ जो <clears throat> मतलब हमें काफ़ी यूनिक लगी वो ये थी कि जेएनयू ने अरसे के बाद जो है शिद्दत से कोई लड़ाई लड़ी है। आ, हम सुबह का मोबिलाइजेशन देख रहे थे, वो काफ़ी ज़्यादा था। इतनी मात्रा में जो है बच्चे जो है बाहर निकले सड़कों पे जो है, ये मोबिलाइजेशन <laughs> कैसे हुआ अगर आप बता पाएंगे?
आई थिंक सो पहले दिन से काफ़ी ऑर्गेनाइज तरीके से ये मूवमेंट चल रहा है और इसके लिए सबसे पहले शुक्रिया अदा जेएनयू स्टूडेंट्स यूनियन की तरफ से मैं हॉस्टल प्रेसिडेंट्स और एसएफसीज को करना चाहूँगी, क्योंकि उनके बिने बगैर ये मूवमेंट का जो एक स्ट्रक्चर बना है मोबिलाइजेशन का, वो शायद नहीं बन पाता। क्योंकि पहले दिन से मोबिलाइजेशन कुछ 300-400 था, स्टूडेंट्स काफ़ी डिमोरलाइज होते थे पिछले तीन साल का मोबिलाइजेशन देख के कि शायद इस बार भी नहीं कर पाएंगे। लेकिन वो जो सपोर्ट सिस्टम जेएनयू को, JNUSU को मिला है हॉस्टल प्रेसिडेंट्स के साथ साथ, शायद दिन में हम लोग कभी कभार तीन तीन मीटिंग्स करते पूछने के लिए कि कहाँ गलती हो रही है, कहाँ सही से हम लोग नहीं जा रहे हैं, कहाँ मोबिलाइजेशन में डिमोरलाइजेशन हो रहा है। तो काफ़ी अच्छा एक स्ट्रक्चर बन के रखा है। और इस दौरान बहुत एक अच्छी चीज़ आती है मूवमेंट के दौरान कि जो हमारी डेमोक्रेटिक पोजीशंस है, चाहे वो हॉस्टल प्रेसिडेंट्स हो जो इलेक्ट होके आते हैं, चाहे वो एस एफ सीज हो जो इलेक्ट होके आते हैं, ये काफ़ी चार्ज अप हो जाते हैं। और जो एक्चुअली इनका पावर रहता है यूनिवर्सिटी में कि ये जो स्टूडेंट फैकल्टी कमिटीज़ है, इनका जो एक्चुअल रोल्स रहता है, ये काफ़ी उभर के आता है, जो लीडरशिप वो कि JNUSU सिर्फ चार ऑफिस बेयरर्स का नहीं है, JNUSU का मतलब काफ़ी डिसेंट्रलाइज तरीके से चलना होता है, तो वो काफ़ी हद तक हमने सक्सेसफुल किया है इस मूवमेंट के दौरान। और वही तमाम रीज़न है जिसके लिए मोबिलाइजेशन एकदम किसी नॉर्मल प्रोग्राम के लिए भी 400-500 का मोबिलाइजेशन हो जा रहा है, क्योंकि काफ़ी चार्ज्ड अप है स्टूडेंट्स। और इस टाइम पे स्टूडेंट्स, बात सिर्फ मोबिलाइजेशन की नहीं है, बात है स्टूडेंट्स को पता है कि इस टाइम पे अगर नहीं लड़ेंगे तो अगले महीने से इस यूनिवर्सिटी के पार्ट नहीं रहेंगे। काफ़ी स्टूडेंट्स को छुआ है ये मूवमेंट, जहाँ पे लोगों की पर्सनल अटैचमेंट है। कोई भी एक मूवमेंट में मोबिलाइजेशन इससे भी होता है कि उस मूवमेंट को आप किस नज़रिए से अपने हिसाब से देख पाते हो। और इस टाइम पे जेएनयू का हर एक स्टूडेंट एकदम अपने तरीके से इस मूवमेंट को जोड़ के देख रहा है, चाहे वो महिला हो तो महिला के रूप में देख रहा है, दलित हो तो दलित के रूप में देख रहा है कि एक दलित पिछड़े तबके से लोग आके वो जो पढ़ पा रहा है, एक संघर्ष कर पा रहा है, वो उस तरीके से देख रहा है। एक महिला होने के नाते जैसे मैं देख पा रही हूँ कि अगर कल चालीस हज़ार फ़ी हो जाएगा तो मेरे पापा मुझे वापस मम्मी पापा बुला लेंगे। तो हर किसी का जो स्ट्रगल है वो अपनी इस मूवमेंट से जोड़ पा रहा है। और ये चार साल का जिस तरीके से जेएनयू में एक के बाद एक चीज़ हुआ है, उसका भी कहीं ना कहीं एक गुस्सा है। जिस तरीके से सीट कट हुआ है, जिस तरीके से नजीब के साथ हुआ, आज तक नजीब वापस नहीं आया हमारे कैंपस में, जिस तरीके से जीएस कैश को ख़त्म किया गया है, रिजर्वेशन लागू नहीं हो रहा है, ये तमाम सारी चीज़ें भी लोगों के दिमाग में है जो एक आउटबर्स्ट लेके आ रहा है इस टाइम पे एक साथ यूनाइटेड तरीके से।
ऐसी <clears throat> जो अभी तक का जो पोर्ट्रेल है या अभी तक का जो हम देख रहे हैं वो ये है कि ज़्यादातर मतलब कहा जा रहा है कि स्टूडेंट फीस बढ़ गई है और जो है उसकी वजह से जो है छात्र जो है सड़कों पे हैं। आप JNU प्रेसिडेंट हैं, राइट? तो जो है आप बहुत सारे ऐसे बच्चों से भी मिली होंगी जिनको, जो आप पर्सनल टच की बात कह रही हैं कि कई स्टूडेंट्स को जो है वो पर्सनली टच किया है। अगर आप अपने मतलब एक्सपीरियंस से बता पाएँ कि आप कैसे कैसे छात्रों से मिली हैं यहाँ पे और वो कैसे वो इसको जो है पर्सनली जो है इस पूरी चीज़ों को फील करते हैं, इस बहाने कि ये रोल बैक का जो पूरा इशू है वो उनको पर्सनली कैसे छूता है।
देखिए, काफ़ी स्टूडेंट हैं यहाँ पे। आ, एक स्टूडेंट से मैं मिली, आ, उनके पापा गुजर गए हैं 2011 या 12 में, शायद इंडियन एक्सप्रेस ने भी इसको कवर किया था। और यहाँ पे जो फेलोशिप मिलता है जो उससे वो उल्टा अपने फैमिली को भेजते हैं पैसे। ऐसा ही काफ़ी लड़कियाँ हैं जिनके पापा स्ट्रीट पे, रास्ते पे नॉर्मल फूल बेचते हैं, ऐसे स्टोरीज़। और वो आज यहाँ पे एम फिल पी एच डी कर रहे हैं, एम ए कर रहे हैं, फॉरेन लैंग्वेजेस में पढ़ाई कर रहे हैं। मेरा खुद का कि मेरे पापा सर्विस करते हैं, लेकिन कल अगर पढ़ाई की बात हो तो वो बुला लेंगे, बोलेंगे नौकरी कुछ कर लो लेकिन एम फिल पी एच डी तक मत पढ़ो। लेकिन I will be the first women in my family and not first member in my family to get a P H D. तो वो सारे सपने टूट जाएंगे और काफ़ी सारे स्टोरीज हैं ऐसे।
इसी, इसी से जो मेरा जो है वो दूसरा जो जुड़ा हुआ सवाल है वो ये है कि <coughs> कल हम लोग जो है जब एडमिनिस्ट्रेशन के एक कोर्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी तो उसमें एक आर्गुमेंट जो है वो बार बार दिया जा रहा था एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से कि आप स्टूडेंट हैं तो हैं वो सही है, लेकिन आप कंज्यूमर भी हैं, आप कंज्यूम करते हैं, आप बिजली कंज्यूम कर रहे हैं, पानी भी कंज्यूम कर रहे हैं, ये सारी कंज्यूम कर रहे हैं और जो है आप इसका जो है पे कीजिए, आप इसका बिल पे कीजिए। आप लोगों का आर्ग्यूमेंट क्या है?
नहीं, मतलब बात है कि अभी आज ही न्यूज़ में पढ़ा कि दिल्ली में ऑक्सीजन का कोई एक नया बार खोला गया है जहाँ पे ऑक्सीजन आपको लेने के लिए पाँच सौ रुपये या तीन सौ रुपये कुछ देना पड़ेगा। तो दिस इज़ द कंडीशन हमारे देश में कि आप सांस लेने के लिए अगर एक सांस लोगे अभी आपको पचास रुपये देना पड़ेगा। लेकिन ये थ्योरी एक टिपिकल लिबरलाइजेशन प्राइवेटाइजेशन थ्योरी है जहाँ पे ये बोला जा रहा है कि आप कुछ भी ले रहे हो, ये कंज्यूमर थ्योरी कहाँ से आता है, जहाँ पे स्टेट वेलफेयर स्टेट के हिसाब से नहीं चल रहा है, वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूशन को एक प्राइवेटाइज्ड मैकेनाइज्ड बॉडी देख रहा है, प्रॉफिट मेकिंग, कि हर जो चीज़ हमारे देश में रहेगा वो प्रॉफिट बनाएगा, देगा और उस हिसाब से देश चलेगा। मतलब the state wouldn't give anything, it will be always a give and take relationship. और अगर इंस्टीट्यूशंस में देखो there is a give and take relationship, but वो बहुत अलग तरीके से होता है। एक तरीके से स्टेट फंड करता है लेकिन स्टूडेंट्स रिसर्च करके कंट्रीब्यूट करते हैं सोसाइटी में। तो ये एक बहुत बड़ा चीज़ होता है कि स्टूडेंट्स जो एकदम यूथ है, जो इंडिया का पॉपुलेशन जाना जाता है, वो रिसर्च करके अपनी ही सोसाइटी के लिए कंट्रीब्यूट करते हैं। लेकिन वो ह्यूमैनिटेरियन एस्पेक्ट इस टाइम का गवर्नमेंट नहीं देख पा रहा है, जो प्राइवेटाइजेशन मॉडल कैपिटलिस्ट मॉडल है वो नहीं देख पा रहा है।
राइट।
इसी इसी से जो है हम आते हैं अपने आखिरी सवाल पे। आखिरी सवाल ये है कि पहले आप लोग इसी ने कुछ बातें मांगी, अब MHRD ने जो है कुछ कमेटी गठन की है, लेकिन अभी भी आप लोगों को वो चीज़ नहीं मिली है जिसका आप जो है हम कहें कि आप इंतज़ार कर रहे हैं, वो है फ़ीस वापसी। सवाल ये है कि आगे का कदम आप लोगों का क्या होगा अगर MHRD के साथ नेगोशिएशंस होती हैं तो?
लड़ाई तो जारी है। पॉइंट यही है कि वापस लिया जाए इसको, इसको वापस लिया जाए कि आईएचए ड्राफ्ट को वापस लिया जाए, ये तो डिमांड है ही। साथ साथ ये भी है कि जो है कि अगर नाइजीरिया में, साउथ अफ्रीका में जो हुआ था फ़ीस मस्ट फॉल, वो एक लड़ाई चली थी काफ़ी एक साल के लिए, और उसके बाद वहाँ पे जो मेजर मुद्दा उठा था प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ और पब्लिक फंडेड एजुकेशन की बात हुई थी। तो आज जो लड़ाई जेएनयू लड़ रहा है सिर्फ अपने लिए नहीं, बात मुद्दा सिर्फ यहाँ तक ख़त्म होने की नहीं है, बात है आज पब्लिक फंडेड एजुकेशन का जो हाल है उसका है। तो ये लड़ाई स्प्रेड हो रहा है पूरे कंट्री में, ये देखते हुए भी खुशी हो रही है कि आज जेएनयू नहीं, डीयू, एयूडी, हर कोई इस बारे में बात कर रहा है।
इंटरनेशनल सॉलिडेरिटी भी मिली है।
एग्जैक्टली, जो रहा है प्रेसिडेंट यूनियन शायरा कला, उससे भी हमें सॉलिडेरिटी कल रात को मिला है मेल के थ्रू। तो ये काफ़ी ही अच्छी एक मूवमेंट बन रहा है और हम चाहते हैं कि ये मूवमेंट सिर्फ जेएनयू तक सीमित ना रहे, then it will be a failure for JNU, because ये मूवमेंट एकदम नेशन वाइड होना चाहिए कि आज प्रश्न ये पूछना चाहिए कि दो लाख फ़ीस क्यों, वो भी दो सौ रुपये फ़ीस क्यों नहीं देंगे, और स्टेट क्यों नहीं फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करेगा। तो ये मुद्दा को हम कैसे और हाईलाइट कर पाएंगे, ये हमें देखना होगा। और जेएनयू की लड़ाई जेएनयू तक सीमित ना रहे, इसकी पूरी पूरी कोशिश की जा रही है। तो स्ट्राइक तो ख़त्म नहीं हो रहा है, किसी भी तरीके से नहीं हो रहा है। हमारा रोल बैक करने की स्ट्राइक तो जारी है, लेकिन साथ साथ ये भी जारी है कि हम इस लड़ाई को आगे भी कैसे ले जाए।